प्रदेश में अब तक 1.19 करोड़ लोगों का टीकाकरण हो चुका है। 96 लाख से ज्यादा लोगों को पहला टीका लग चुका है। 22 लाख चौवन हजार लोगों को दोनों डोजेस लग चुकी हैं। 45 साल से ऊपर के लोगों का 87% टीकाकरण हुआ। 18 से 44 उम्र के लोगों का 29% टीकाकरण हो चुका है प्रदेश में। सत्या लगातार हमारे साथ Raipur से बने हुए हैं। सत्या, वैक्सीनेशन की रफ्तार के लिए कई तरीके की योजनाएं भी हमने देखी, लेकिन अगर Chhattisgarh की बात करें तो यहां पर दिक्कतें भी काफी आई, लेकिन इस वक्त जो आंकड़ा है उसे किस तरीके से देखा जा रहा है प्रदेश के लिए?
देखिए, अगर हम टीकाकरण की बात करें तो Chhattisgarh में टीकाकरण आरंभिक दौर से विवादित रहा, चाहे वो 18 प्लस के लिए हो चाहे 45 प्लस के लिए हो, दोनों दौर में विवाद की स्थिति बनी रही। जब जरूरत 18 प्लस के लिए टीका का था तब केंद्र सरकार से टीका जो है 45 प्लस के लिए पहुंचता था। उस दौरान स्टॉक में कम से कम 11 लाख से ज़्यादा टीका Chhattisgarh में था, लेकिन जब 18 प्लस के लिए टीका की ज़रूरत है तो उस दौरान युवा टीकाकरण केंद्र से लौट रहे थे। खामियाजा ये है कि आज दिनांक तक महज 29% युवाओं को टीका लगा है, जबकि Chhattisgarh में एक करोड़ चौंतीस लाख युवा हैं, लेकिन, लेकिन अभी सिर्फ 29% जो युवाओं को टीका लगा है। और टीकाकरण की रफ्तार की बात करें तो रफ्तार क्षमता तो टीकाकरण के Chhattisgarh के 3 लाख से ज़्यादा एक दिन में वैक्सीनेशन करने का है, लेकिन औसतन 60,000 में ये जो है रफ्तार थम गई है। और लगातार जो वैक्सीनेशन की कमी के कारण, टीका की कमी के कारण जो वैक्सीनेशन सेंटर है उसमें ताले लटक रहे हैं।
जी।
आप बात करें तो यहाँ पे राज्य भर में 4000 से ज़्यादा टीकाकरण केंद्र बनाए गए थे, लेकिन अभी महज उनके 50% जो वैक्सीन सेंटर है वहीं टीका लग रहा है। कल की स्थिति की अगर हम बात करें तो प्रदेश में कोवैक्सीन जो है दोपहर तक की खत्म हो गई थी और जो कोविशील्ड है उसमें अभी टीकाकरण जारी है और लोग जो हैं लगातार टीकाकरण केंद्र बंद होने के कारण अब भटकने की स्थिति में हो गए हैं। लोग अपने कामकाज छोड़कर दोपहर में शाम में जब निकलते हैं और टीकाकरण केंद्र पहुंचते हैं तो टीका नहीं होने की स्थिति में वो भटकते हैं। ऐसे स्थिति में लोग टीकाकरण केंद्र जाना छोड़ दिए। कुछ लोग जो अब भी अफवाह के चंगुल में हैं।
जी।